दोस्तों, अगले 10 मिनट आपके लिए बहुत खास होने वाले हैं दोस्तों। मैं CA RAHUL GOYAL आज आपसे डिस्कस करूंगा दोस्तों ऐसी 10 बातें, 10 तरीके, जिन बातों का अगर आप ध्यान रखोगे तो income tax notice आने के चांसेस काफी हद तक कम हो जाएंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, मैं आपको केवल 10 बातों का बारे में आज डिस्कस करूंगा कि जिन बातों का अगर आप ध्यान रख लोगे आपकी आईटीआर फाइल करते टाइम या ड्यूरिंग द ईयर आप ट्रांजेक्शन करते टाइम, अगर उन 10 बातों का आप ध्यान रख लोगे तो बहुत कम चांसेज होंगे कि आपको income tax notice आएगा या आपका कभी भी स्क्रूटनी में केस आएगा। दोस्तों मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आइए ये 10 मिनट की जर्नी आप मेरे साथ कीजिए और बने रहिएगा वीडियो के एंड तक, क्योंकि तभी आपको इसका पूरा बेनिफिट मिल पाएगा दोस्तों। और हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को subscribe और शेयर करना ना भूलें एंड बेल आइकन पे प्लीज क्लिक कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई वीडियो डालेंगे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके पास आएगी दोस्तों। तो आइए दोस्तों चलते हैं अपन वीडियो की तरफ। दोस्तों बहुत बार हम सोचते हैं कि अगर आईटीआर नहीं भरेंगे हम तो नोटिस आएगा ही नहीं और कोई झंझट ही नहीं होगा। अगर आपका ऐसा सोचना है तो आप एकदम गलत सोचते हैं दोस्तों। अगर आपकी इनकम 2.5 लाख से ज्यादा है डिडक्शन से पहले तो आपको आईटीआर भरनी चाहिए दोस्तों। दूसरा, अगर आपकी इनकम 2.5 लाख से कम है बट आपके किसी इनकम पे टीडीएस कटा है दोस्तों, जो कि आपके form 26as में आ रहा है और आपका टीडीएस कटा है, लेकिन आपकी इनकम टोटल इनकम वो 2.5 लाख से है, तो हो सकता है अगर आपकी इनकम 2.5 लाख से कम है तो आप रिटर्न नहीं भरो, ये एक चांसेस हो सकते हैं। बट नहीं दोस्तों, उस केस में आपको अगर आपका टीडीएस कटा है, चाहे आपकी इनकम 2.5 लाख से कम ही हो, आपको दोस्तों रिटर्न भरनी चाहिए। हो सकता है कि आपने कहीं फ्रीलांसर जो सर्विस दी हो, प्रोफेशनल सर्विसेज दी हो, वहां पे आपको टोटल साल भर में रिसिप्ट 2.5 लाख से कम हुई हो, बट उन्होंने आपका टीडीएस काटा होगा। सेकेंडली, बैंक में आपकी कोई पुरानी एफडी चलती आ रही होगी, उस पर अगर आपको बैंक इंटरेस्ट मिल रहा है और आपने 15G 15H form नहीं भरा है तो बैंक उस पर टीडीएस काटेगा। तो ऐसे और भी कुछ एक रीजंस की वजह से टीडीएस आपका हो सकता है कटा हुआ हो और आपकी इनकम 2.5 लाख से नीचे हो, तो ऐसे केसेस में आपको आपकी income tax return भरनी चाहिए अगर टीडीएस है तो। उसका एक फायदा, दूसरा फायदा, एक फायदा तो ये होगा कि नोटिस आने के चांसेस आपके कम हो जाएंगे, क्योंकि अगर आप रिटर्न नहीं भरोगे और टीडीएस कटा हुआ है तो दोस्तों 99.99% चांस है, और मैं तो कहूंगा 100% चांस है कि नोटिस आएगा ही आएगा दोस्तों। तो एक रिटर्न भरने से एक फायदा तो ये होगा कि नोटिस नहीं आने वाला है, नोटिस आने के चांसेस काफी कम हो जाएंगे। दूसरा फायदा यह है कि जो टीडीएस आपका कटा है, आप उसके अमाउंट का, आप उस अमाउंट का रिफंड भी ले पाओगे दोस्तों। तो ये आपके दो फायदे हो जाएंगे रिटर्न भरने से कि नोटिस आने के चांसेस कम हो जाएंगे दोस्तों। अगर 2.5 लाख से आपकी इनकम ऊपर है तो आपको रिटर्न भरनी भरनी है, अगर आपका टीडीएस कटा है चाहे से रिटर्न 2.5 लाख से कम है तो भी आपको रिटर्न भरनी है दोस्तों।
दूसरा जो नोटिस आने का कारण होता है वो होता है दोस्तों delay in filing income tax return. अगर आप income tax return फाइल करने में डिले करते हो, जो प्रेस्क्राइब्ड ड्यू डेट्स है उनके बाद में आप रिटर्न फाइल करते हो, तो एक नोटिस तो आने के बहुत ज्यादा चांसेस है कि भैया एक रिमाइंडर नोटिस आने के चांसेस है कि आप आपकी रिटर्न फाइल कीजिए। दूसरा, अगर आपने रिटर्न डिलेड फाइल करी है और वो गलत फाइल हो गई है, आपने कोई इनकम रह गई है, कोई ओमिशन हो गया है या कोई मिस स्टेटमेंट चला गया है या कोई गलत इन्फॉर्मेशन आप दे, दे ली है, दे दी है, डिडक्शन आपने गलत ज्यादा क्लेम कर लिया है दोस्तों, और आपने रिटर्न डिलेड भरी थी, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में दोस्तों आप रिटर्न को रिवाइज नहीं कर पाओगे दोस्तों। बिलेटेड रिटर्न हम कभी भी रिवाइज नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि रिटर्न आपको टाइम से ही फाइल करनी है दोस्तों। इस साल तो वैसे भी टाइम बढ़ के थर्टी नवंबर तक हो गया, तो आपके पास बहुत अच्छा खासा टाइम है, तो प्लीज टाइम दीजिए अच्छे से और पूरी रिसर्च करने के बाद आप आपकी आईटीआर फिल करिए दोस्तों। तो इस वीडियो के एंड तक आप रुकिएगा ताकि आपको उसका पूरा बेनिफिट मिल पाएगा। सारे रीजंस आपको जानने चाहिए दोस्तों। अब चलते हैं अपन रीजन नंबर थर्ड पे दोस्तों। नोटिस आने का रीजन थर्ड क्या होता है दोस्तों, जो टीडीएस अमाउंट है और उससे रेस्पेक्टिव जो इनकम है, आपके 26 एस में जो अमाउंट आ रहा है, बहुत बार ऐसा होता है कि हम आईटीआर में उससे कम टीडीएस रिपोर्ट कर देते हैं या उस जो 26 एस में जो अपनी इनकम आ रही है उससे कम इनकम हम रिपोर्ट कर देते हैं। सेकेंडली, जो अपने फॉर्म 16 16 ए में जो इनकम और टीडीएस का अमाउंट आ रहा है उससे कम हम हमारी आईटीआर में रिपोर्ट कर देते हैं। जैसे कि आपको सैलरी मिली 10 लाख रुपए की, उस पर टीडीएस कटा, लेट सपोज 1 लाख रुपए आपका टीडीएस कटा दोस्तों। 26 एस में 10 लाख रुपए अमाउंट क्रेडिटेड आ रहा है और 1 लाख रुपए आ रहा है आपका टीडीएस अमाउंट। बट आपने गलती से जो रिटर्न भरते टाइम आपने 10 लाख से कम की इनकम दिखा दी दोस्तों, टीडीएस भी कम का दिखा दिया या टीडीएस पूरा दिखा दिया आपने। तो अगर 26 एएस से आपकी आईटीआर में कोई भी डिफरेंस आ रहा है, कोई भी वेरिएंस है दोस्तों, उस केस में आपके पास नोटिस आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो सकते हैं दोस्तों। तो आपको क्या करना है, आपको रेगुलरली जब आप रिटर्न फाइल करोगे तो आपका 26 एएस चेक करना है दोस्तों। 26 एएस क्या है और कैसे चेक कर सकते हैं ये, इसका लिंक मैंने आई बटन में ऊपर दे दिया है दोस्तों, उस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इसकी लिंक शेयर कर दिया है, साथ में यह भी बताया उसमें कि इस साल से क्या-क्या उसमें चेंजेस आए हैं दोस्तों। तो आपको आपके फॉर्म 16 16 ए से 26 ए चेक करना है दोस्तों। दूसरा, बहुत बार ऐसा भी होता है कि 26 एस में कोई गलत एंट्री आ रही होती है दोस्तों। हो सकता है कि आपके पैन नंबर पे किसी ने गलती से वो अमाउंट चढ़ा दिया और आपको वो टीडीएस दिखा दिया हो। अगर ऐसा है दोस्तों, उस केस में आपको आपका 26 एएस रेक्टिफाई करवाना है, करेक्ट करवाना है। सामने वाले बंदे से, डिडक्टर से आपको कॉन्टैक्ट करके बोलना है कि भैया आपको आपकी टीडीएस रिटर्न रिवाइज करनी चाहिए दोस्तों। अभी जैसे कि लॉकडाउन की वजह से टीडीएस रिटर्न्स का भी टाइम बढ़ा दिया है, 30 जून तक कर दिया है, तो 30 जून तक आप वेट कीजिए। अगर आपके 26 ईयर्स में अभी तक अमाउंट नहीं आया है, आपका जो टीडीएस कटा था वो अगर 26 ईयर्स में अभी तक अपीयर नहीं हुआ है तो आप 30 जून तक वेट करिए या आपके डायरेक्टर को बोलिए कि भैया आप रिटर्न्स वगैरह भरिए ताकि हम हमारी आईटीआर टाइमली फाइल कर पाए, हम आईटीआर फाइल करने से मिस नहीं हो जाए। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको ध्यान रखना है। 26 एएस में जो इनकम आ रही है, 26 एएस में जो टीडीएस का अमाउंट आ रहा है वो अमाउंट आपके आईटीआर में रिफ्लेक्ट होना ही होना चाहिए। अगर उसमें कोई डिफरेंस आ गया, वेरिएंस आ गया है दोस्तों, तो 100% आपके नोटिस आने वाला है दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा 26 एएस फॉर्म 16 जो आपको एम्प्लॉयर एम्प्लॉय एम्प्लॉयर से मिलता है 16A, ये सब में जो अमाउंट आ रहा है वो आप जो आईटीआर फाइल करने जा रहे हो उस आईटीआर से मैच होना चाहिए दोस्तों। आइए इस कड़ी में हम बात करते हैं चौथे रीजन की, जो कि सबके साथ हो सकता है दोस्तों। आज के लाइफस्टाइल में हर एक आदमी CREDIT CARD रखता है दोस्तों। आप भी रखते हो, आपके पड़ोसी भी रखता होगा, आपके दोस्त भी रखते होंगे, मैं भी रखता हूं दोस्तों। आपको CREDIT CARD का जो यूटिलाइजेशन है वो बहुत ध्यान से करना है दोस्तों। कैसे? अगर आपने CREDIT CARD का बिल साल भर में 10 लाख से ज्यादा का आपका CREDIT CARD का बिल आया है तो, तो दोस्तों इसकी नजर Income tax डिपार्टमेंट की इस पे रहेगी दोस्तों। अब Income tax डिपार्टमेंट को कैसे जानकारी मिलेगी? Income tax को जानकारी मिलेगी आपके बैंक के थ्रू दोस्तों। बैंक को ये चीज रिपोर्ट करनी होती है, तो बैंक को तो Income tax डिपार्टमेंट को ये जानकारी मिल जाएगी कि इस पर्टिकुलर पर्सन ने 10 लाख से ज्यादा का CREDIT CARD का बिल का पेमेंट किया है। 10 लाख से ज्यादा का CREDIT CARD का बिल पेमेंट करने में कोई बुरी बात नहीं है दोस्तों, हो भी सकता है, एक्चुअल में भी हो सकता है, बट आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी जो आईटीआर है वो भी अकॉर्डिंगली हो। फॉर एग्जाम्पल आपने CREDIT CARD का बिल का पेमेंट तो किया 10 लाख से ज्यादा, बट आपकी आईटीआर गई है साल भर में 3 लाख की, 4 लाख की, 5 लाख की, मतलब 10 लाख से कम की आपकी आईटीआर गई है दोस्तों, या फिर उसके बराबर 10-11 लाख की गई है, तो उस केस में डिपार्टमेंट आपको नोटिस भेज सकता है कि भाई आप आईटीआर 3 लाख की भर रहे हो, CREDIT CARD का बिल का पेमेंट 10 लाख से ज्यादा का कर रहे हो, एक्सप्लेन कि आपका CREDIT CARD का बिल पेमेंट करने के पैसे आपके पास कहां से आए दोस्तों। तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है, अगर आप CREDIT CARD के बिल का पेमेंट कर रहे हो तो वो आप उससे रिलेटेड जो इनकम है आपकी, वो जो पेमेंट करने के लिए आपके पास पैसा आ रहा है, तो ध्यान रखना कि वो आपकी आईटीआर में रिफ्लेक्ट होना ही होना चाहिए दोस्तों। दूसरा, आपको कैश में CREDIT CARD का बिल पेमेंट करना अवॉइड करना चाहिए दोस्तों। अगर आपने साल भर में दो लाख, एक लाख से ज्यादा कैश में पेमेंट किया है CREDIT CARD के बिल का, तो उस केस में भी आपके पास नोटिस आ सकता है दोस्तों। तो आपको ध्यान रखना है कि CREDIT CARD के बिल का कैश में पेमेंट हम नहीं करें, और अगर 10 लाख से ज्यादा है वो पेमेंट, और इवन मैं तो कहूंगा 10 लाख से भी कम है आपका CREDIT CARD का पेमेंट, तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों वो जो पेमेंट आप कर रहे हो वो अमाउंट आपकी आईटीआर में रिफ्लेक्ट हो रहा हो, उससे रिलेटेड इनकम आपकी आईटीआर में रिफ्लेक्ट होनी होनी चाहिए दोस्तों।
उसके बाद आता है दोस्तों fifth reason, cash deposit in saving bank account. अगर आप सेविंग बैंक अकाउंट में कैश डिपॉजिट करवाते हो पूरे साल भर में 10 लाख से ज्यादा, उस केस में भी आपके यहाँ पे नोटिस आ सकता है दोस्तों। बैंक से ये डिटेल मिलती है Income tax डिपार्टमेंट को दोस्तों। उसके बाद Income tax डिपार्टमेंट आपकी रिटर्न को स्क्रूटनाइज करता है कि हाँ भाई एक्स वाई जेड पर्सन ने 10 लाख से ज्यादा सेविंग बैंक अकाउंट में कैश जमा कराया है और देखते हैं कि इन्होंने आईटीआर कितने की भरी है। अब दोस्तों आपने आईटीआर भरी है 5 लाख की या 10 लाख से कम की आपने आईटीआर भरी है और सेविंग बैंक अकाउंट में आपने कैश डिपॉजिट कराया है 10 लाख से ज्यादा, उस केस में आपके पास नोटिस 100% आएगा और वो आपके लिए काफी पेनफुल भी हो सकता है दोस्तों। तो आपको ध्यान रखना है कि जो अमाउंट आपने कैश डिपॉजिट करवाया है सेविंग बैंक अकाउंट में, उससे रिलेटेड जो इनकम है उसका सोर्स आपको आपकी Income tax return में डालना ही डालना चाहिए, रिफ्लेक्ट करना ही चाहिए, डिस्क्लोज करना ही करना चाहिए दोस्तों। उसके बाद चलते हैं दोस्तों अपन रीजन नंबर 6 पे, जिसकी वजह से नोटिस आ सकता है। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें किसी पर्टिकुलर पेमेंट के लिए डीडी बनाना पड़ता है। जैसे आप गवर्नमेंट कॉलेजेस में जा रहे हो, किसी इंस्टीट्यूशन में जा रहे हो, एजुकेशन इंस्टीट्यूट में जा रहे हो, या आपके रिलेटिव भाई बहन किसी का पेमेंट कर रहे हो आप एजुकेशन से रिलेटेड, और भी बहुत से पर्पज होते हैं जिनमें डीडी का यूज होता है। तो अगर आप डीडी खरीद रहे हो दोस्तों कैश में 10 लाख से ज्यादा का साल भर में, उस केस में भी बैंक से डिटेल जाती है Income tax डिपार्टमेंट के पास। Income tax डिपार्टमेंट उस डिटेल के बेसिस पे आपकी आईटीआर स्क्रूटनी करता है, देखता है कि हाँ भाई इस एक्स वाई जेड बंदे ने एक डीडी खरीदा है 10 लाख से ज्यादा का कैश में, तो क्या उसकी आईटीआर भी अकॉर्डिंगली है या नहीं है। अगेन जैसा मैंने आपको पहले बताया CREDIT CARD और सेविंग वाले केस में कि 10 लाख से ज्यादा का आप यूज कर रहे हो CREDIT CARD, 10 लाख से ज्यादा आप सेविंग अकाउंट में जमा करा रहे हो, 10 लाख से ज्यादा का आपने डीडी खरीदा है बट आईटीआर आप भर रहे हो दोस्तों 10 लाख से कम की या उसके अराउंड भी। आप सोचो कि मैंने 11 लाख की आईटीआर भरी है और 10 लाख का मैंने डीडी बनाया तो मेरे पास नोटिस नहीं आएगा, या 10 लाख का मैंने CREDIT CARD का पेमेंट किया तो नोटिस नहीं आएगा। अगर उसके आसपास की भी इनकम है दोस्तों तो भी आपके पास नोटिस आ सकता है। क्योंकि भाई एक नॉर्मल सी बात है, आपकी मान लो कि 11 लाख की आपने आईटीआर भरी, 10 लाख का CREDIT CARD का बिल का पेमेंट दिखाया, तो ये चीज जेन्युइन सी नहीं लगती है दोस्तों। हो सकता है आपके केस में चीज जेन्युइन हो सकता है, अगर ये चीज जेन्युइन है एकदम कि भैया 11 लाख ही आपकी इनकम थी, उस 11 लाख की इनकम में से आपने 10 लाख CREDIT CARD के बिल का पेमेंट किया है, लाख रुपए आपने बचाए हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर वो जेन्युइन रीजन है तो नोटिस आएगा तो उसका इफेक्टिवली रिप्लाई दिया जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों उसमें। बट ध्यान रखना है आपको कि कोशिश करें आप ये चीज़ अवॉइड करें, अगर अवॉइडेबल नहीं है तो आईटीआर में वो सारी इनकम आपकी रिफ्लेक्ट होनी चाहिए दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आता है रीजन नंबर 7, फिक्स्ड डिपॉजिट। अगर आप किसी साल में 10 लाख से ज्यादा की एफडी करवाते हो तो उसकी डिटेल अगेन जाती है बैंक से Income tax डिपार्टमेंट के पास। Income tax डिपार्टमेंट के पास से आपके पास नोटिस आ सकता है। क्या नोटिस आएगा कि आपने साल भर में इतने रुपए की एफडी करवाई है, आप nature of source of income हमें बताइए। अगेन आपने एफडी कराई है दस लाख से ज्यादा की और आपकी जो रिटर्न है वो दस लाख से कम की है दोस्तों, उस केस में आपको नोटिस आ सकता है। आपको ध्यान रखना है जो एफडी आपने करवाई है, अमाउंट जहां से आया है, उसका जो सोर्स है इनकम का, वो सोर्स आपको Income tax डिपार्टमेंट में जब आप रिटर्न फाइल करोगे, आईटीआर आप आपकी जब फाइल करोगे तो आपको वो सोर्स डिक्लेयर करना चाहिए दोस्तों, अदरवाइज आप मुसीबत में फंस सकते हैं। उसके बाद आता है दोस्तों एट्थ रीजन। बहुत बार ऐसा होता है कि आपने आपकी स्पाउस के लिए कोई इन्वेस्टमेंट किया है दोस्तों, हो सकता है उसके लिए आपने प्रॉपर्टी खरीदी हो, वहां से आपको रेंट की इनकम हो रही हो, शेयर्स खरीदे हो, वहां से आपकी कोई इनकम हो रही हो। तो अगर ऐसी कोई इनकम आपको हुई है तो आपको ध्यान रखना है वो इनकम आपको आपकी खुद की इनकम में क्लब करनी है। जैसे कि आप एक्स हो, आपकी स्पाउस है वाइफ, आपने वाइफ के नाम से कुछ इन्वेस्टमेंट किया है और इन्वेस्टमेंट से आपको कोई इनकम हुई है, वो इनकम आपको आपकी रिटर्न, आपको और आपकी एक्स की रिटर्न में इंक्लूड करनी है, आपकी इनकम रिटर्न में आपको उसको क्लब करना है दोस्तों, और आपको आपकी आईटीआर फाइल करनी है। ये सब डिटेल जो होती है दोस्तों वो रजिस्ट्रार से या बैंक से डिपार्टमेंट के पास जा सकती है कि इस एक्स वाई जेड नाम के पर्सन, जो वाई नाम के पर्सन है उसको इतनी इनकम हुई है। डिपार्टमेंट क्या देखता है कि भाई वाई नाम की कोई रिटर्न आ रही है या नहीं आ रही है, तो हो सकता है आपकी स्पाउस को भी नोटिस आए और आपको भी नोटिस आ जाए इनकम क्लबिंग के केस में दोस्तों। तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर आपकी स्पाउस के नाम से आपने कोई इन्वेस्टमेंट कर रखा है, आपके पैसे से वो इन्वेस्टमेंट हुआ है आपकी स्पाउस के नाम से, तो आपको आपकी रिटर्न में उससे रिलेटेड इनकम इंक्लूड करनी चाहिए दोस्तों। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों रीजन नंबर नाइन की। हालांकि ये रीजन नंबर नाइन होना चाहिए रीजन नंबर फर्स्ट दोस्तों, और वो रीजन है फॉर फाइलिंग defective return. आपको ध्यान रखना है जब आप Income tax return भरने जा रहे हो तो आपको सबसे पहले ये एसरटेन करना है कि मुझे आईटीआर फॉर्म कौन सा चूज करना है दोस्तों। आईटीआर वन चूज करना है, आईटीआर टू करना है, थ्री करना है, फोर करना है, फाइव करना है, सिक्स करना है, सेवन करना है दोस्तों। अगर आप एक इंडिविजुअल हो और आपका बिजनेस है, बिजनेस के साथ और कोई इनकम हो भी सकती है नहीं भी हो सकती, तो आपको आईटीआर थ्री और आईटीआर फोर में से एक चूज करना है। अगर आपका बिजनेस नहीं है दोस्तों, बिजनेस इनकम है ही नहीं आपकी कोई भी किसी भी तरीका किसी भी तरीके की, और पचास लाख से नीचे की आपकी इनकम है, तो आपके पास आईटीआर वन और आईटीआर टू आ जाएंगे दोस्तों। इवन पचास लाख से ऊपर की भी है तो भी आईटीआर टू आ जाएगा। इससे रिलेटेड पूरी डिटेल आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगी दोस्तों। आई बटन में मैंने पूरा डिटेल में एक वीडियो बनाया है, आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें आईटीआर वन से लेके आईटीआर सेवन के बारे में मैंने समझाया है कि किस पर्सन को, चाहे वो इंडिविजुअल हो, एचयूएफ हो, फर्म हो, कंपनी हो, ट्रस्ट हो, एलएलपी हो, एओपी हो, बीओआई हो, किसको कौन सा फॉर्म चूज करना चाहिए वो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसके लिंक मिल जाएगी। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखना कि आप जब रिटर्न फाइल करने जा रहे हो तो आपको करेक्ट आईटीआर फॉर्म का पता होना चाहिए, अदरवाइज hundred percent, even I will say two hundred percent one thirty nine sub section 139 sub section 9 में आपके पास नोटिस आने वाला है कि your return is defective return, please revise the same. तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि आपको defective return नहीं भरनी है, गलत आईटीआर फॉर्म नहीं सेलेक्ट करना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आता है रीजन नंबर 10। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है दोस्तों। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें कुछ अदर सोर्सेज से इनकम होती है, जैसे सेविंग बैंक इंटरेस्ट हो गया, एफडी पे ब्याज हो गया, वो हम हमारी इनकम में डिस्क्लोज नहीं करते हैं दोस्तों। एफडी पे ब्याज जनरली हम 26 एस वाले रीजन में कवर हो जाता है अगर उसमें टीडीएस कटा होगा तो। बट मान लो कि किसी रीजन से बैंक ने टीडीएस कम काटा है, उस पर आपने कोई ऐसा सर्टिफिकेट दे दिया था कि मेरा लोअर रेट से डिडक्ट किया जाए टीडीएस, तो बहुत बार होता है कि हम इनकम भी कम दिखा देते हैं, इनकम भी कम रिपोर्ट कर देते हैं, टीडीएस के अकॉर्डिंगली हम इनकम रिपोर्ट कर देते हैं। तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों, आपको हर तरह की इनकम डिस्क्लोज करनी है। अगर आपको कोई एग्जेम्प्ट इनकम भी हुई है, अगर आपको कोई एग्जेम्प्ट इनकम हुई हुई है तो आपको वो एग्जेम्प्ट इनकम भी दिखानी है दोस्तों अपनी Income tax return में। एग्जेम्प्ट इनकम को आपको नहीं छिपाना है किसी भी हालत में। जैसे कि रिटायरमेंट के टाइम पे आपको कुछ रिटायरमेंट फंड मिलता है, पीएफ का आपका पैसा मिलता है, आपको ग्रेचुटी का पैसा मिलता है जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में एग्जेम्प्ट होता है। अगर ऐसी कोई भी आपकी एग्जेम्प्ट इनकम है तो वो आपको आपकी आईटीआर में डिस्क्लोज करनी ही करनी चाहिए दोस्तों। अगर आपको ध्यान नहीं है, आपको आइडिया नहीं कि कौन सी एग्जेम्प्ट इनकम है आपके केस में, तो आप कमेंट बॉक्स में वो इनकम आप डाल सकते हैं कि दिस इज माई इनकम या this was my income during financial year 1920, क्या ये एग्जेम्प्ट है या नहीं है। अगर आपको आइडिया नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में हमारे साथ शेयर करिए, हम डेफिनेटली बताने की कोशिश करेंगे कि ये आपकी टैक्सेबल इनकम है या एग्जेम्प्ट इनकम है। बट दोस्तों ध्यान रखना, एग्जेम्प्ट इनकम है तो भी आपको वो डिस्क्लोज करनी ही करनी पड़ेगी। ये हो गए दोस्तों 10 इंपॉर्टेंट रीजन। इसके अलावा मैं आपको एक और बोनस रीजन बताता हूँ, रीजन नंबर 11। हालांकि इस रीजन नंबर 11 में मैंने दो रीजन इंक्लूड किए हैं दोस्तों। ये रीजन है दोस्तों purchasing of property and investment in share. अगर आप 30 लाख से ज्यादा की कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं दोस्तों किसी साल में, या 10 लाख से ज्यादा आप शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, या म्यूचुअल फंड में भी अगर आप 10 लाख से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो डेफिनेटली ये डिटेल डिपार्टमेंट के पास होगी ही होगी। प्रॉपर्टी की डिटेल जाएगी रजिस्ट्रार के यहाँ से, शेयर्स की डिटेल जाएगी जिस कंपनी के आपने शेयर खरीदे हैं वो कंपनी के थ्रू डिपार्टमेंट के पास डिटेल जाएगी, म्यूचुअल फंड की डिटेल जाएगी दोस्तों, जो म्यूचुअल फंड का ट्रस्टी है उसके पास से वो डिपार्टमेंट के पास डिटेल जाएगी जाएगी दोस्तों। हाँ, इन्वेस्टमेंट में शेयर करना, म्यूचुअल फंड में शेयर, म्यूचुअल फंड में शेयर करना, इन्वेस्ट करना या परचेज प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी परचेज करना कोई गलत चीज तो है नहीं, बिल्कुल गलत चीज नहीं है। हमें उस नोटिस से डरना भी नहीं चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है, हमें उस नोटिस से डरना भी नहीं चाहिए। बट आपको ये ध्यान रखना है कि आपने इन सब में जो इन्वेस्टमेंट किया है, शेयर्स में, म्यूचुअल फंड में या प्रॉपर्टी खरीदी है, वो जो पैसा आपने यूज किया है ये सब इन्वेस्टमेंट करने के लिए, उसका सोर्स उसका सोर्स आपको Income tax return में डिस्क्लोज करना करना ही चाहिए दोस्तों। वो इनकम आपको आईटीआर में दिखानी चाहिए, उससे रिलेटेड जो भी टैक्सेस है आपको पे करने चाहिए। अगर अदरवाइज आप ऐसा नहीं करते हो, लेट सपोज आपने शेयर में इन्वेस्टमेंट किया दस लाख का, आपकी आईटीआर अकॉर्डिंगली नहीं है, तो 200 परसेंट आपके पास Income tax notice आ सकता है कि भैया आपने इन्वेस्टमेंट किया है इतना म्यूचुअल फंड में, शेयर में या प्रॉपर्टी खरीदी है और आप आईटीआर दिखा रहे हो इतने की, please explain the source of income. तो आपको इस चीज का बहुत ही बारीकी से ध्यान रखना है दोस्तों। तो दोस्तों ये थे कुछ एक इंपॉर्टेंट रीजंस। उसके अलावा और भी काफी रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से Income tax notice आते हैं दोस्तों। अगर आप किसी पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन पे डाउटफुल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमारे साथ शेयर कीजिए दोस्तों, हम पूरी कोशिश करेंगे उस पर आपको हम प्रॉपर एडवाइस दे पाए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको ये चीज पसंद आई हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, subscribe करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके फ्रेंड्स। साथ में बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, जिससे जो भी लेटेस्ट वीडियो होगी वो आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी दोस्तों। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।